हाँ फ्रेंस मैं हूँ उमा स्वागति हैं तो दस बार इंज ले रहे हूं दाल चिनी के टुकर दस और घस लंग तेस पता दो एक एस्टार और यहां पर नटमेग तो यहां पर जो ज़ाइफ़ल हा Ayano दो-तीन पिंसलेरे आप यहां पर जिंजर यानि कि अद्रक भी ले सकते सुखी वी अद्रक को यहां पर लेकर पिछ सकते हैं यह जिंजर पाउडर भी एड़ कर सकते हैं तो लो फ्लेम पे हम इने भूल लेंगे 2-3 मिनर तक अगर आप ज़्यादा क्वाटिटी में बनाना चा तो जैसे ही ठंडा हो जाएगा, हम यहाप इसे पादर बना लेंगे तो महीने मसाला चलेंगे, सालो चलेंगे पर खराब नहीं हो तियर पॉडर बनके तियार है, मैं यहाप इतना आपको बता रही है जब चाह बनाए तो बहुत कम टाइम है भी से बना कर जाला तो इसे स्टोर करके ने के हैं अब चलते चाय बनाने के तरब तो मैं यहाँ पर ले रहे चाय बनाने वाले उनाने तो यहाँ नहींट पानी पानी डाल लई हूँ यहाँ पर डाल लेई शुगर यानि किचीनी दो चमस के करीब अपने टेस्ट के एक एक च्छाय पती तो दो बड़े चमस चाय पती अगर आप करक पीते तो थोरा ज़ादा डाले यह कम डाले अधरक तो मैं वहां पर अधरक यूज नहीं की थी मसाले मे मैं फ्रेस कूट कर डाल लई हूँ तब मसाला बना कर तियार कर ले और अधरक जब चाय बना तो उस्ट में भी एड़ कर सकते हैं इन सब को मिक्स कर देंगे और अच्छी भॉय लाने देंगे जैसे तीन चार बार इस तरह से भॉय ला जाएगा तो मैं यहां पर दूद तो पांच साथ मिन तर अच्छा बॉयल आने चाहिए चाय में तभी जाकर एक अच्छी टेस्ट चाय की आती है चाय पीना हर किसी को पसंदे ठंडी हो या गर्मी हो या बरसाथ की मौसम हो पर यह मसाला अगर है तो चाय बनाना बहुत ही असान हो जाता है तो मैं इसमें बत मसाला बनाईती है चाय चाय बना पसंद करेंगे तो देख रहे हैं इस तरह हमें बॉयल आनी है और कर्सुल इस तरह से उपर करकर के चाय को उठा कर यह इसमें डालनी है इसे क्या होगा नेक अच्छा प्लेवर आएंगे जलेंगे चाय तो धाबा बाली टेस्ट भी आईग तो यह इस प्रोसेस के हमें आठ दस बार लगतार करनी परती है चाय में अच्छी बॉय आनी परती है तो भी जाए के स्पेसल चाय बनती है तो मिडियम टू लो पे ही करें हाई पे करेंगे तो चाय बॉयल होकर गिर सकती है तो अब मैं इसे साइट पर रख देती हूँ बि हो से तीन से केंट के लिए आप इसे ना हाई फ्लेवर आएंगे इसे दिखा दें क्या होगा ना अधिक प्लेवर आयेगे चाय में पैंगे तो बहुत ही अछाई चार-पान सब्लेक्न होगे तो अब बड़े से कुलर आप का इसे साइट परती हूँ एक बया सब्लयत ले अ पकाने में हाई फ्लेम पे इसे पकाना है यानि कि चार-पांस मिनिर तक बड़े से कुलर को हमें जलाना है तब ब्लैक नो हो जाए आप दिखेंगे ना पांसी मिनिर बाद अच्छी से ब्लैक अगर अगर आप पीरे कुलर वाली तो इसे बहुत सब्धानी से करें इस तरह से और इसे अलट पलट के हमें बहुत ही अच्छी से बिसिकलिस को जला देना है तो जाके तंदूर वाली टेस्ट आती है और साइड वाले गैस पे लो फ्लेम पर ही चाहिए कि ताकि अची गरम होनी चाहिए क्योंकि इधर द्यान होगा अगर उधर हाई फ्लेम आप कर देंगे तरह चाहिए गिर सकते इसलिए लो फ्लेम में बोले लास्ट के एक मिनिट में फ्लेम को हाई कर दें तो यह दिखे मैं चार-पांच मिनिटे किस तरह पका रही हूं इस सब से देख रहे काले दिक हैं अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज मेरे वीडियो की नीचे लाइक बटन किलिक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें सेर काना विल्कुल ना भूले तो मैं इसे यह जो कुलर इसे हटा देती हूं अब चरते सर्विंग प्रोसेस पे तो मैं इसे कुलर में निकाल द मिलते हैं न्यू वीडियो में न्यू रेस्पी के साथ अब तक लिए बाई एंड टेक केर मार्कर से बढ़िया चाय बना सकते हैं कोई जरूतनी बाहर पीने का घर पर बनाएं डेली बना कर पीजिए विंटर सीजन है इंज्वाई कीजिए तो आप इस तरह के ग्लास में भ दावा पर अक्सर आप देखते होंगे